आकाश सर इतनी जल्दी समर्पण क्यों कर देता हूं, इतना कमजोर क्यों हूं? आकाश, समर्पण करने में और घुटने टेकने में जमीन आसमान का फर्क है। घुटने टेकने का नाम नहीं है समर्पण, हारने का नाम नहीं है समर्पण, कमजोर हो जाने का नाम नहीं है समर्पण। समर्पण का अर्थ है मैंने अपनी कमजोरी को समर्पित किया, अब मैं मात्र बल हूं। समर्पण का अर्थ होता है असीम ताकत। समर्पण का अर्थ ये नहीं होता कि मैं छोटा हूं, नालायक हूं, बेवकूफ हूं। समर्पण का अर्थ होता है कि मेरे भीतर जो नालायकी थी, मेरे भीतर जो क्षुद्रता थी, मैं जो पूरा का पूरा ही कमजोरियों का पिंड था, मैंने इसको छोड़ा, मैंने इसे समर्पित किया। यह होता है समर्पण। समर्पण का अर्थ ये मत समझ लेना कि कहीं जाकर के अपने आप को प्रस्तुत कर देने का नाम समर्पण है। परिस्थितियों की चुनौती का जवाब न दे पाने का नाम समर्पण है। जीवन से हारे हारे रहने का नाम समर्पण है। ये सब समर्पण नहीं है, ये तो कमजोरियां हैं, बेवकूफियां हैं। मैं दोहरा रहा हूं, समर्पण का अर्थ समझो, सभी ध्यान से समझें इसे। समर्पण का अर्थ है वो सब कुछ जो सड़ा गला, व्यर्थ, महत्वहीन, कचरा था, उसे मैं विसर्जित कराया। ये समर्पण, ये समर्पण। और तुम पूछ रहे हो कि सर इतनी जल्दी समर्पण क्यों कर देता हूं, इतना कमजोर क्यों हूं? कमजोरी समर्पित कर दी होती तो ये सवाल पूछ रहे होते।
तुमने कोई समर्पण नहीं किया है। तुम तो अपनी कमजोरी को गले लगाए घूम रहे हो। तुम तो ये माने बैठे हो कि तुम कमजोर हो। इसी मानने को तो समर्पित करना है ना। तुम अपने आप को जो भी मानते हो वही तुम्हारी कमजोरी है, उसी को तो समर्पित करना है। तुम वो हो नहीं, तुम क्या हो ये तुम्हें समर्पण के बाद पता चलेगा। ठीक ठीक पता ना हो, हल्की सी आहट मिल रही हो बस, हल्का सा इशारा मिल रहा हो बस, पर फिर भी प्रेम इतना गहरा हो कि तुम भागे चले जाओ। इसी को तो श्रद्धा कहते हैं कि ठीक ठीक जानते नहीं कि बात क्या है, हमको मालूम नहीं कि क्या होगा, पर फिर भी पुकार कुछ ऐसी प्यारी है कि रुका नहीं जाता, खींचे चले जाते हैं। समर्पण हमेशा इसी दशा में किया जाता है, क्योंकि तुम तो अपने आप को कुछ माने बैठे हो। समर्पण में सबसे बड़ी बाधा यह आएगी कि मन सवाल पूछेगा कि मैं अपने को जो माने बैठा हूं उसको छोड़ दिया तो शेष क्या बचेगा। यही कारण है कि अधिकांश लोग समर्पण को कभी उपलब्ध नहीं हो पाते। आप कहते हो अभी जो भी है कचरा कुचरा सड़ा गला है तो सही ना, ये भी छोड़ दिया तो बचेगा क्या, मेरा क्या होगा। और श्रद्धा का अर्थ है मैं नहीं जानता मेरा क्या होगा, बस करना है, बिल्कुल नहीं पता। अज्ञात में उतरना है श्रद्धा, अज्ञेय से प्रेम में पड़ जाना है श्रद्धा। कैसा अद्भुत प्रेम होगा, न तुम उसे जानते न जान सकते, और उसके प्रेम में पड़ गए। ऐसे पिया हैं जो कभी जाने नहीं जा सकते।
जिनका कुछ पता ही नहीं चलता, पर फिर भी उनकी एक अजीब सी मधुर पुकार है। जानते हम उन्हें नहीं, पर फिर भी उनका आमंत्रण ठुकरा नहीं सकते। ऐसा ही प्रेम होता है, इसके बिना समर्पण नहीं हो पाता। और पिया भी असली को उसी को मानना जिसे तुम कभी पूरी तरह जान ना पाओ, जो प्यारा तो बहुत लगे पर तुम्हारे बस में ना आए, वही पिया होने लायक है। जो तुम्हारे बस में आ गया वो तो तुम्हारे मन के भीतर की कोई चीज होगी, तुमसे छोटा ही कोई होगा। तुम्हारे बस में आ रहा है, तुमसे बड़ा कैसे हो सकता है? प्रार्थना करो और प्रतीक्षा करो कि वो पुकारे। जब वो पुकारेगा अपने आप भागे चले जाओगे। ये सब कचड़ा वचड़ा यहीं पे छोड़ के उसके पास भागे चले जाओगे। यही समर्पण है। लोगों के मन में छवि क्या आती है समर्पण की, कि जैसे तुम नदी के पास जाते हो, हम्म, तो तुम कचरा नदी में छोड़ आते हो और अपने को वापस ले आते हो। यही करते हो ना, यही करते हो। और इसको तुम सोचते हो कि जैसे विसर्जन वैसे समर्पण। बात उल्टी है। समर्पण में कुछ ऐसा होता है कि तुम भागे चले जाते हो अपना कचरा पीछे छोड़ के, कि उसने बुलाया और तुम्हें न कपड़े लत्ते की सुध रही, न रुपया पैसा इकट्ठा करने का होश रहा, तुम अपना सब छोड़ छाड़ करके भाग गए। ये समर्पण है। सारा कचरा छोड़ छाड़ के भाग गए। ये थोड़ी कोई समर्पण है कि पिया के पास गए और सारा कचरा पिया को दे आए। ये काहे का समर्पण है? ऐसा करते हो प्रेम में कि पिया हम तुमसे इतना प्यार करते हैं कि अपना सारा मल तुम्हें समर्पित करते हैं। बड़ा बदबूदार समर्पण होगा। समझ में आ रही है बात?
अपनी मजबूरियां पीछे छोड़ आए, हम भाग आए। मजबूरियां थीं, बस उन्हें हम साथ लेके नहीं आए। मान्यताएं थीं, बस ये लगा कि इनको लेके दौड़ेंगे तो गति धीमी हो जाएगी। कपड़े लत्ते, श्रृंगार, आवरण थे, बस ये लगा कि इनको पहन के जाएंगे तो ये हमारे तुम्हारे मिलन में बाधा बनेंगे, तो ये सब छोड़ आए, पीछे छोड़ आए। हम तो नग्न आए हैं बिल्कुल। ये समर्पण है। कमजोरी पीछे छोड़ के भागा जाता है, लेकिन ये सब बातें ही रह जाएंगी जब तक वो घटना तुम्हारे साथ घटे ना। तो तुमसे कह रहा हूं, प्रार्थना और प्रतीक्षा, बस मनाओ कि वो किसी रूप में तुम्हारे सामने आए। मनाओ कि एक दिन अचानक जैसे बांसुरी सुनाई पड़ जाए। बुल्ले शाह उस दिन गा रहे थे ना, मुरली बाज उठी अनघाता। अनघाता का अर्थ है बिना कारण के, यूं ही अचानक, अनायास। तुम भी ऐसे ही मनाओ कि ऐसे ही एक दिन अचानक कुछ सुनाई देने लग जाए। अनायास ही होगा, तुम्हारे करने से नहीं होता है। और जब वो सुनाई देती है तो तुम ये सब भूल जाते हो, बीमार हूं, कमजोर हूं, ये करना है, वो करना है, कल परसों कर लेंगे, मजबूरियां, मान्यताएं, पगले की तरह भगते हो, बिल्कुल बेशर्म होके। हम्म?